सो फ्रेंस आज की सूड़ों में बात करने वाले 10,000 रुपे के बजट में कौनसा फोन अच्छा हो सकता है आपके लिए कौनसा फोन खरीदना चाहिए यदि आप जाएंगे भाईया मार्केट में 10,000 रुपे के बजट में फोन लेने तो आपको मिल जाता है Redmi 9 Prime, Redmi 9A, Narjo 20A, Poco M2 और भी भहुसतारे मुबाइल देखने को मिल जाते ऐसे में आपके लिए कौनसा फोन परफेक्ट होगा आपको कौनसा फोन खरीदना चाहिए आप आज की सूड़ों में देखेंगे अब यार यदि आप 10,000 रुपे के बजट में फोन लेने जाएंगे मार्केट में तो आपको मिल जाता है Xiaomi की तरफ से Redmi 9A, Redmi 9 Prime, Samsung की तरफ से आपको मिल जाता है M11 और यदि बात करें Realme की तरफ से तो आपको मिल जाता है Realme की तरफ इन सबी फोनों में आप यदि इस प्रफेक्ट में जिसमें सब चीस सही वोगई की ताकि मैं मैं आपको बता सकू कि को आपकोथ हूं को खरीजना चाहिये आकि स्थाध आपको जाना चाहिए तो गाइस यदि बात करें 10,000 रुपे के बजट में सारे फोनों के सोट इस्पेसिप के सिन के गार आपको यहाँ पे सबसे पहले देखने को मिलता है Realme की तरफ से C15 यार इसमें आपको मिल जाती 6000 एमेज की बड़ी बेटरी जो की ठीक ठाके कोई दिक्कत नहीं लेकिन आपको यहाँ पे देखने को मिलती 3GB रेम और 32GB इंटरनल जो की यार 10,000 रुब के बजट की बात करें तो यह परफेक्ट नहीं हो सकता इसमें आपको प्रोसेसर भी उतना अच्छा नहीं देखने को मिलता है तो इस फोन के साथ आप नहीं जाए यह फोन में आपको रिकमेंडेट नहीं करूंगा यदि बात करें यहाँ पर Xiaomi की तरब से तो आपको यहाँ पर Redmi 9 Prime देखने को मिल जाए जिसकी प्राइस आपको मिल जाती भईया 9999 रुपए यदि बात करें इस पोन के रेम और रोम की तो आपको यहाँ पर 4GB रेम और 64GB इंटरनल देखने को मिलती है तो यहार आप इस पोन के साथ जा सकते हैं इसमें आपको 5000 एमेज की बड़ी बेटरी भी देखने को मिलती है साथी में आपको यहाँ पर 13MP रेर केमरा और फ्रेंट में आपको 8MP देखने को मिल जाता है बाकि आपको camera भी सेम देखने को मिलते हैं लेकिन आपको यहाँ पर पोको M2 में camera जो rear camera आपको आपपे चेंजस देखने को मिल जाता है आपको 13MP 8MP 5MP 2MP rear में और साथी में आपको 8MP front में देखने को मिल जाता है तो यहार यहार पर प्रोसेसर भी आपको सेम मिल जाते हैं दोनों पोनों में Redmi 9 Prime हो गया या फिर हो गया Poco M2 लेकिन इन सारे आपसों से अच्छा एक आपसों मिल जाता है आपको Realme की तरफ से नार्जो 20 अब यार नार्जो 20 आपके लिए परफेक्ट कैसे हो सकता है नार्जो प्लस 8 Megapixel प्लस 2 Megapixel रियर में और यदि बात करें फ्रेंट में तो आपको 8 Megapixel फ्रेंट में देखने को मिल जाता है इस फोन में जो 48 Megapixel AL triple camera है यही quality बाकी उन सब भी फोनों से इस फोन को different कर देती है साती में यदि बात करें इस फोन के प्रोसेसर की तो आपको इसमें Mediate Helios G85 processor देखने को मिल जाता है बाकी आपको 10 दर्वर्प के budget में Mediatek G85 processor सायदी देखने को मिलेंगे यह बात करें रेड़मी 9 Prime की तो आपको इसमें G80 मिल जाता है बाकी पौनों में तो यहार जी 35 मिलता है जी 30 मिलता तो उन पौनों की तो हम बात ही नहीं करते हम बात करें चेज़ 20 की तो यहार है बेटरी बेकप की तो आपको इसमें 6000 एमेज के बड़ी बेटरी देखने को मिल जाती है साथी में आपको यहां पे 18 वार्ट फार्स टार्जिंग सपोर्ड भी देखने को मिल जाता है अब इसी बात करैं यदि आपका budget 10,000 रुपए का है तो यार मैं आपसे बोलोंगो कि भाई आप अपना budget 500 रुपए बढ़ा लीजिए जिससे कि आपको एक अच्छा सा perfect look वाला फोन, perfect performance वाला फोन, perfect processor वाला फोन और perfect battery backup वाला फोन देखने को मिल जाता है तो यार यदि आप 10,000 रुपए के budget में जो आपको मिल रहे हैं Poco M2 हो गया या फिर Redmi 9 Prime हो गया उनमें आपको camera भी अच्छे नहीं मिलते हैं मतलब कि अच्छे मिलते हैं पर उतने अच्छे नहीं मिलते हैं जितने कि आपको नार्जो 20 में मिल जाता है आपको इसमें 48 megapixel AL triple camera द पताई दिया क्या क्या सब्सक्राइब आप नार्जो 20 ले सकते हैं यदि आपका बजट 10,000 रुपए का है तो यह वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट करके जरू बताए और यदि आपने भी तक वीडियो को लाइक नहीं गया तो लाइक कर देना दोस्तों के साथ दबा